कान में भिक्स देते ही हो गया चमत्कार। हाँ दोस्तों, ऐसा कुछ टिप आज मैं शेयर करने वाली हूँ जो कि हर किसी का बहुत ही काम आने वाला है। Welcome back मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले टिप होगी, मैं यहाँ पे कुछ रेमेडी बनाने वाली हूँ और इसके लिए बाज़ार से कुछ ख़रीदना नहीं पड़ेगा, यानी कि किचन में ही मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच जैसा शैम्पू, कोई भी शैम्पू चलेगा। अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा चुटकी भर चीनी, यानी कि शुगर। तो शुगर डाल के इसमें अच्छे से मिला लेनी है और मिला लेने के बाद इसमें और कुछ डालने वाली हूँ जो कि आसानी से किचन में मिल जाता है। तो ये है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा तो हर किसी के किचन में ही मिलता है। अब इन तीनों को अच्छे से मिला लेनी है और ये इतना ज़बरदस्त काम आने वाला है जो कि हमें बहुत परेशान होना पड़ता है इसके लिए। तो ऐसा कुछ टिप है। तो अब चलिए, मैंने लिया है कॉटन और कॉटन को छोटे-छोटे टुकड़े में इस तरह से काट लिया है और जितना छोटा हो कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने इस तरह से तोड़ लिया है। अब इसको इस रेमेडी को इस कॉटन के साथ अच्छे से लपेट लेनी है, यानी कि मिला लेनी है। और मिला लेने के बाद और हाँ दोस्तों, ये ना जब भी करोगे तब भी इसको बनाना पड़ेगा, यानी कि जितना ज़रूरत है उतना बनाना पड़ेगा, बना के रखना नहीं चाहिए। ये रखने से कोई काम नहीं होगा। तो अब मैंने इसका कैसे कहाँ इस्तेमाल करूँगी, चलिए हम दिखाते हैं। ये जो फ्रिज के अंदर की जो रबर होती है, तो बहुत किसी के क्या होता है कि छोटे-छोटे जो कॉकरोच होती है ना, तो यहाँ पे रहता है। तो हम जो सॉल्यूशन तैयार किया है उसको अगर इस तरह से रख दें तो देखोगे इसकी जो स्मेल है कॉकरोचों को अच्छा नहीं लगता है। तो हम थोड़ा ज़्यादा बड़ा कर लिया है और भी छोटा करना पड़ेगा। तो इस तरह से रबर के अंदर अगर रख दोगे तो यहाँ पे कॉकरोच वगैरह नहीं आएगा और इसमें कोई हेल्थ के लिए कोई चिंता नहीं है, क्योंकि शैम्पू तो हम हर कोई चीज़ को क्लीनिंग करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और बेकिंग सोडा तो खाने में ही इस्तेमाल होता है और चीनी तो उसकी तो कोई बात ही नहीं है। तो इसीलिए कोई डरने की कोई बात नहीं है, आप फ्रिज के अंदर इस तरह से रख सकते हो। और जहाँ जहाँ लगे कि यहाँ पे कॉकरोच आता है कि कॉकरोच रहता है, तो उसी जगह पे इस तरह से कॉटन को रख दोगे तो ना देखोगे बहुत ही आसानी से कॉकरोच भाग जाएगा और अगर खा ले तो वो मर जाएगा। तो ये रेमेडी को तैयार कीजिए और कभी-कभी कर, करना पड़ेगा, ये परमानेंटली नहीं है दोस्तों, कभी-कभी करना पड़ेगा।
चलिए आई हूँ दूसरी टिप की तरफ। तो ये जो चैनल है, चैनल तो हम क्लीन कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इस चैनल के अंदर ना जो धूल मिट्टी होती है तो चिपक जाता है, तो क्लीन नहीं होता है। उसके लिए मैंने एक रेमेडी तैयार करूँगी। तो मैंने यहाँ पे लिया है बेकिंग सोडा। हर किसी को पता है बेकिंग सोडा क्लीनिंग के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। और उसमें डाल दूँगी एक नींबू, तो एक नहीं आधा दिया है मैंने इसमें। तो एक चम्मच बेकिंग सोडा के लिए एक ही, एक ही पीस नींबू देने से ही चलेगा। और आधा कप डाल दिया है पानी। अब चलिए इसको मैंने स्प्रे बोतल में डाल दिया है और स्प्रे बोतल में डालने के बाद इस तरह से स्प्रे कर लूँगी जहाँ पे क्लीन करना है। और इसको यानी कि स्प्रे करने के बाद पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि वो अच्छे से फूल जाए। अब देखिए मैं, मैंने यहाँ पे लिया है जो छोटा चम्मच वगैरह होती है, तो इस तरह की कोई भी चीज़ ले सकते हो। और लिया है एक कॉटन का कपड़ा, और वो कपड़ा भी गीला होना चाहिए दोस्तों। तो इस तरह से ना एक बार इस तरह से घिसोगे तो एकदम से क्लीन हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया टिप है। अगर आपके चैनल भी इस तरह से धूल मिट्टी में जम चुका है, चिपक गया है, तो ये सॉल्यूशन ज़रूर तैयार कीजिएगा और इस सॉल्यूशन से ये क्लीन हो जाएगा। और इस धूल मिट्टी को एक तरफ इस तरह से खींचोगे और बाद में जब एक तरफ जमा हो जाएगा ना, तब हाथों की मदद से या फिर आप थोड़ा सा आटा गूंद कर, रोटी जैसा आटा आटा गूंद कर इसमें डालोगे तो आटा के साथ वो निकल आएगा, या और फिर इस तरह से भी निकल सकते हो। बहुत ही बढ़िया टिप है दोस्तों। आप इस तरह से बहुत ही इजीली से ये चैनल क्लीन कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया टिप है, आप आजमा कर देखोगे तो ही समझ पाओगे। तो चलिए देख लेते हैं अगला टिप। अगला टिप होगी रीयूज़, यानी कि यहाँ पे मेरे पास है कॉफ़ी पाउडर और ये ना एक्सपायर हो चुका है, ठीक है। तो मैंने इसको फेंका नहीं है। क्यों फेंका नहीं है, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने एक तवा बिठा दिया है चूल्हा पे। अब इसको मैंने क्या करना है कि इस तवा को गरम कर लिया है। अब गरम करने के बाद दो या तीन चम्मच मैं डाल दूंगी इस एक्सपायर कॉफ़ी। तो कॉफ़ी को आ, क्या करना है इस तवा में देकर, तो हाँ दोस्तों ये आ, जो बाकी बचा हुआ है इसका भी मैं यूज़ बताऊंगी। सबसे पहले इसका यूज़ आप देख लीजिए। तो इसको अच्छी तरह से जला लेना चाहिए ताकि इससे धुआं निकल आए। और ये जो धुआं निकलता है ना, तो इसी धुआं से हमारे घर में जो कीड़े मकोड़े यानी कि मच्छर मच्छी जो होते हैं ना, इसकी स्मेल से भाग जाएंगे तुरंत। बहुत ही अच्छा। और ये जो अच्छा एक खुशबू देता है मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत ही बढ़िया खुशबू देगा। और बहुत ही बढ़िया है और मैंने पूरा घर में घुमा लिया है उसी धुएँ को। अब दोस्तों जो बचा हुआ है इसको मैंने एक कंटेनर में भर, यानी कि कॉफ़ी के जो डब्बे हैं उसमें मैं भर के रख दूँगी, क्योंकि जब हम मछली या फिर आ, आ, मटन हो या फिर चिकन हो जब हम बनाते हैं या फिर आ, धोते हैं तो हाथ में, हाथों में ना बैड स्मेल रह जाता है। चाहे कैसे भी हाथ को क्लीन कर लो, क्लीन करने के बाद अगर इस कॉफ़ी पाउडर को साबुन जैसा हाथ में रगड़ लेंगे थोड़ा सा लेकर और फिर हाथ को वॉश कर लेंगे तो देखोगे ना हाथों से बैड स्मेल एकदम से छू मंतर हो जाएगा। तो ऐसा अगर आपको लगे कि हाथ वॉश करने के बाद भी बैड स्मेल रह जाता है तो इस तरह से जो यूज़ यानी कि जो एक्सपायर्ड कॉफ़ी पाउडर है इससे आप धो सकते हो। बहुत ही बढ़िया टिप है। बढ़ती हूँ अगले टिप की तरफ। अभी जैसे कि ठंड का मौसम है तो ठंड का मौसम हो चाहे कोई भी मौसम हो, कान में जब दर्द होता है तो बहुत ही दिक्कत हो जाते हैं। तो हम तुरंत डॉक्टर के पास नहीं भी जा सकते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है। तो हम ना घर में ये छोटा सा ट्रिक आजमाएंगे तो कान का दर्द है तो एकदम से छूमंतर हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लिया है झंडू बाम, आप कोई भी भिक्स ले सकते हो। तो मैंने आ, मैं यही इस्तेमाल करती हूँ। तो भिक्स हो या फिर झंडू बाम हो, इस तरह की आप लेकर ना रुई में डाल दोगे और डालने के बाद कान के अंदर इस तरह से सेट कर दोगे। तो दोस्तों मैं एक बात कहना चाहूँगी कि ये जो रुई है थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए ताकि कान के अंदर ना जाए, ठीक है। ये बात का भी ध्यान रखना चाहिए। और ये ना बच्चों के लिए एकदम से नहीं है, ये बड़ों के लिए ही है। जब कान में दर्द हो अगर इस तरह से भिक्स देकर कान के अंदर रख दोगे तो करीब दो ढाई घंटे रखोगे तो कान के दर्द एकदम से अच्छे हो जाएंगे। बहुत ही बढ़िया टिप है। और तब भी दर्द ना जाए तब हम डॉक्टर के पास जा सकते हैं। तो ये ट्रिक आजमा के देखोगे, बहुत ही बढ़िया टिप है, क्योंकि कभी-कभी ऐसे ही ठंड लगने से भी कान में दर्द होता है, तो ऐसे करोगे तो कान का दर्द अच्छा हो जाएगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अच्छा लगे तो लाइक शेयर भी कीजिएगा। कल फिर मिलेंगे। Take care.